दोस्तों आज हम जानने वाले हैं मचली पानी में कैसे तेरती हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी दबाए और आल पर क्लिक करें। धरसल मचली का शरीर लचिला होता है। कोई भी मचली तहरने के लिए अपने शरीर को तरंग की तरह ये साकार में लहराती है। और पानी में आगे की और गति करती है। मतलब मचली अपने पूंच और लचिले शरीर को एक बार दाए और एक बार बाए आई से जटके देकर पानी में आगे बढ़ती है। साथ ही मचली के शरीर पर पक्ष यानि फींस पाये जाते हैं, जिसकी मदद से मचली दिशा बदल सकती है, सामान्य काटे वाली मचलियों के शरीर में एक हवा से बरी थैली होती है, जिसके कारण मचली पानी में गहराई में उतरती है और उपर भी आती है, इसके अलावा मचल मचली का शरीर नवकाकार होता है जिससे मचली को पानी में तरने में आसानी होती है मचली का शरीर स्केल्स यानी शलकों से डखा होता है इसके कारण मचली के शरीर की रक्षा होती है और शरीर को पानी पर फिसलने में मदद करते है साथ ही मचली अपने गलफ़रं की मदद से में घुले oxygen का उपयोग सास लेने में करती है इसी तरह मचली पानी में तरती है और आगे बढ़ती है ऐसे ही ग्यान वर्दक वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं एक नए वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद